करनी सेना का नाम सुना है आपने? नहीं ना? नहीं सुना? अरे वही करनी सेना जो राजस्थान या देश में महिलाओं की इज्जत पर हमला होने से परेशान नहीं होती, बल्कि जिसका इस्तेमाल फिल्मों का विरोध करवाकर उन फिल्मों को हिट करवाने के लिए होता है। अब उस करनी सेना ने भीमा कोरेगांव का विजय जो स्तंभ है उसको गिराने की धमकी दे दी। बताइए। और जैसे ही ये बात सामने आई, महाराष्ट्र की विधानसभा में ये मामला गूंजने लगा। बहुजन विधायकों ने इस बयान पर करनी सेना को जम के लताड़ा।
भीमा कोरेगांव शौर्य दिवस हा एक जानेवारीला येऊ घातलेला आहे आणि अशातच, अ, करणी सेनेने या ठिकाणी धमकी दिली की आम्ही त्या ठिकाणी विजयस्तंभ तिथला पाडून टाकू आणि एक प्रकारची चिथावणी देऊन या ठिकाणचं वातावरण जे शांततेचं आहे त्याला कुठेतरी दूषित करण्याचा प्रयत्न या ठिकाणी केला, केला जातो आहे। आपल्या माध्यमातून मला त्यांना सांगावंसं वाटतं करणी सेनेला की जरा आपण इतिहास चांगल्या पद्धतीने बघितला पाहिजे, समजला पाहिजे। ज्याला इतिहासच माहीत नाही तो काय इतिहास घडवणार आहे।
करणी सेना आणि भीमे, भीमा कोरेगावचा जगात कोणाशीच संबंध जोडता येणार नाही. हे राष्ट्र अस्तित्वात नसताना पेशवे विरुद्ध अंग्रेज म्हणजे दोघेही आपल्या व्यवस्थेसाठी देशात आहेत. पेशवे म्हणजे राज्य राष्ट्र नव्हतं आणि इंग्रज तेव्हा भारताला साम्राज्यवादाच्या नावाखाली आलं होतं, इम्पेरियलिझम. तेव्हा दोघंही एकमेकांच्या विरुद्ध राज्य स्वतःची व्यवस्था निर्माण व्हावा यासाठी लढत होती. त्याच्यात कुठलाही धर्म, जात, पात, पंथ, सीमा काही नव्हतं. त्यामुळे त्याला राष्ट्र, राष्ट्राची लढाई असं म्हणणं हेच चुकीचं आहे. ती पेशवे विरुद्ध इंग्रजांची लढाई होती आणि त्याच्यात पेशवे हरले, हरले तर हरले, त्याच्यात कोणाचा संबंधच नाही.
पेशवा ने जिस शिवाजी महाराज की शिवशाही खत्म की, उनकी राजधानी सातारा से पुणे स्थानांतरित की, जिस पेशवा ने शिवाजी महाराज के वारिस महाराजा प्रताप सिंह को सातारा के महल से धक्के मारकर बाहर निकाला, जिन्हें कैद किया, उस जलालत का रिवेंज कैसे लिया जाता है ना, इसकी मिसाल है भीमा कोरेगांव। जिस पेशवा ने जाति वर्ण के शोषण को राजधर्म बनाया, जिन्होंने अछूतों के गले में मटका और कमर में झाड़ू लटकाया, उसका हिसाब किताब है भीमा कोरेगांव की जंग। 1818 ये साल महाराष्ट्र के इतिहास का सबसे महत्वपूर्ण साल है। महाराष्ट्र का आधुनिक काल यहीं से शुरू होता है, क्योंकि नेटिव ऑर्थोडॉक्स पेशवा राजा का जो राज खत्म हो चुका था, इसी बुनियाद पर फूले जी का विमर्श यहीं से खड़ा होता है।
छत्रपति के महज जूतों की सेवा करने की कोंकण से घाट पर आए। पेशवा ने धर्म सत्ता का सहारा लेकर शिवाजी महाराज से लेकर प्रताप सिंह महाराज तक सबको शूद्र कह के जो जलील किया, उन्हें उनके राज्याभिषेक को नकार दिया था, उसका बदला है भीमा कोरेगांव की जंग। छद्म हिंसक राष्ट्रवाद के सामने सबसे बड़ी चुनौती भीमा कोरेगांव की ये लड़ाई है, जिस पेशवा राज की पुनर्स्थापना करने का सपना शासक दल देख रहा, वहीं उनके छाती पर चढ़कर अय्याश बर्बर पेशवा राज खत्म करने का उत्सव करोड़ों लोग मना रहे हैं। लड़ाइयां अक्सर अधूरी रहती है। अपने लड़ाकू संतानों के लिए आज फिर से हमें ये याद करने की उसकी जरूरत है। हम उस महान लड़ाकू सिद्धनाथ के वंशज हैं जिन्होंने पेशवा की मट्टी पलीद कर दी थी। तो करनी सेना या किसी भी व्यक्ति को इस इतिहास पर कुछ कहने करने से पहले अच्छी तरह विचार कर लेना चाहिए।